हेलो दोस्तों, हमारे चैनल Maths वाले में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे some important results and their applications. देखो, आज जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में ये टॉपिक बहुत हेल्प करेगा। हमने पिछले वीडियो लेक्चर में भी देखा था कंडीशनल आइडेंटिटीज, वो टॉपिक भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था और आज जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारा ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का पंद्रहवा लेक्चर है। इससे पहले हमने चौदह लेक्चर अपलोड किए है और सारे लेक्चर में हमने मतलब एक ना एक पॉइंट कवर किया वाला है जो आपको जेई एडवांस के लिए और IIT-JEE के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो आप सारे लेक्चर देखिए हमारे, आपको बहुत यूजफुल रहेंगे। तो आज हम डिस्कस करेंगे some important results and their application. तो सबसे पहला रिजल्ट है हमारा cos A into cos of sixty minus A into cos of sixty plus A is equal to क्या है, one cos three A divide by four, बराबर है। तो इसका प्रूफ देखेंगे हम, एल एच एस लेंगे तो एल एच एस है हमारी cos A into cos of sixty minus A into cos of sixty plus A. तो देखो cos of A minus B into cos of A plus B का फॉर्मूला हमने देखा था। क्या फॉर्मूला था, cos square A minus sine square B, बराबर है cos square A minus sine square B. ये सारे फॉर्मूले हमने डिस्कस किए वाले। तो देखो यहाँ पे आएगा cos square sixty minus sine square A, बराबर है। तो देखो कॉस स्क्वायर सिक्सटी की, कॉस सिक्सटी की क्या वैल्यू रहती है वन अपॉइंट टू, तो यहाँ पे स्क्वायर किया तो आएगा one upon four minus sine square A, बराबर है। तो देखो हम साइन स्क्वायर ए को one minus sine cos square A लिख सकते हैं, तो हमने यहाँ पे one minus cos square A लिखा। उसके बाद इसको सॉल्व किया हमने, तो इसको सॉल्व करने के बाद हमको मिलेगा minus three by four plus cos square A. तो देखो और ये फोर से कॉस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया, ये फोर से कॉस स्क्वायर ए से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे आएगा minus three plus four cos square A और वन अपॉइंट फोर बाहर ले आया हमने। उसके बाद हमने कॉस ए से अंदर मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे आएगा one upon four four cos cube A minus three cos A. तो four cos cube A minus three cos A किसका फॉर्मूला है, four cos cube A minus three cos A, ये फॉर्मूला है हमारा कॉस थ्री ए का। क्या किसका फॉर्मूला है, कॉस थ्री ए। तो देखो ये हमने कॉस थ्री ए पुट कर डाला तो यहाँ पे आएगा cos three A by four, बराबर है। इधर तक आपको समझ में आ गया। तो देखो ये हमारा फर्स्ट रिजल्ट प्रूव हो गया। अब अगला रिजल्ट हम देखेंगे। हमारा अगला रिजल्ट है sine A into sine of sixty minus A into sine of sixty plus A is equal to क्या है, sine A by sine three A by four. तो देखो इसका प्रूफ देखेंगे हम, एल एच एस लेंगे, एल एच एस है हमारी sine A into sine of sixty minus A into sine of sixty plus A. तो देखो sine of A minus B into sine of A plus B का फॉर्मूला यूज करेंगे। हमने फर्स्ट रिजल्ट में cos of A minus B into cos of A plus B का फॉर्मूला यूज़ किया था और यहाँ पे हम sine of A minus B into sine of A plus B का फॉर्मूला यूज़ करेंगे तो हमको मिलेगा Sine square sixty minus sine square sine square A minus sine square B, ऐसा उसका फॉर्मूला है। तो यहाँ पे हमारी वैल्यू आएंगे sine square sixty minus sine square A बराबर है। तो साइन सिक्सटी की वैल्यू क्या है, साइन सिक्सटी की value root three by two है। क्या है, root three by two. Square किया तो आएगा थ्री बाई फोर, तो यहाँ पे थ्री बाई फोर पुट किया, उसके three by four minus sine square आएगा। उसके बाद हमने फोर से साइन स्क्वायर ए को मल्टीप्लाई किया यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो यहाँ पे आएगा three minus four sine square A, one upon four हमने बाहर लिया। साइन ए से अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो साइन ए से अगर अंदर मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे आएगा three sine A into four sine cube A, तो three sine A into four, three sine A minus three sine A minus four sine cube A, three sine A minus four sine cube A, ये किसका फॉर्मूला है, ये साइन थ्री ए का फॉर्मूला है, ये साइन थ्री ए का फॉर्मूला है। तो यहाँ पे आएगा sine three A by four. इधर तक आपको समझ में आ गया, ये भी रिजल्ट हमारा प्रूफ हो गया। अगला रिजल्ट देखेंगे हम, tan alpha into tan of sixty minus alpha into tan of sixty plus alpha is equal to tan three alpha. तो देखो ये रिजल्ट में हम प्रूव करेंगे। Using the above two results we can prove this result. ये दो रिजल्ट यूज़ करके आप इसे आसानी से प्रूव कर सकते हैं। आप इसको सॉल्व करने के मतलब कोशिश करिए, आएगा बहुत आसान, आसानी से इसको प्रूव कर सकते हैं आप। अगर नहीं आया तो हम, आप मुझे कमेंट में करके बताइए, मैं आपको इसका प्रूफ डिटेल में अगले लेक्चर में समझाऊंगा। अगर ये दो प्रूफ आपको ठीक से समझे तो ये प्रूफ आप आराम से कर सकते हो। तो देखो आज तीन रिजल्ट हमने देखे, तीन रिजल्ट हमने अभी तक डिस्कस किए। तो अगले स्लाइड में हम इससे रिलेटेड कुछ एग्जांपल डिस्कस करेंगे, आपको और क्लियर हो जाएंगे ये रिजल्ट कैसे यूज़ करेंगे। हमारा फर्स्ट एग्जांपल है prove that cos 20 into cos 40 into cos 60 into cos 80 is equal to 1 by 16। तो देखो हमने जो रिजल्ट डिस्कस किए थे वही रिजल्ट हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो देखो cos 60 की वैल्यू वन अपॉन टू है, तो यहाँ पे अपन वन अपॉन टू पुट कर डालेंगे। उसके बाद cos 20, cos 60 को हम cos 60 minus 20 लिख सकते हैं, बराबर है। उसके बाद cos 80 को हम cos, cos 80 को हम cos of 60 plus 80 लिख सकते हैं, 60 प्लस 20 लिख सकते हैं, 60 प्लस 20 80, 60 माइनस 20 40, बराबर है, ऐसा लिख सकते हैं। तो हमने 80 को 60 प्लस 20 लिखा और 40 को 60 माइनस 20 लिखा। तो देखो यहाँ पे हमारा रिजल्ट क्या था, सॉरी हमने जो रिजल्ट अभी मतलब डिस्कस किए थे वो किस फॉर्म में थे, cos A into cos of 60 minus A into cos of 60 plus A, बराबर है, इसी फॉर्म में थे। तो देखो इसी फॉर्म में थे। जो हमारा क्वेश्चन है अभी का वो भी इसी फॉर्म में है। देखो हमारा क्वेश्चन किस फॉर्म में, cos twenty into cos of sixty minus A, sixty minus twenty into cos of sixty plus twenty, मतलब सिक्सटी माइनस ए, ए की वैल्यू क्या है हमारी ट्वेंटी, ए की वैल्यू क्या है ट्वेंटी, बराबर है। मतलब ये रिजल्ट वही फॉर्म में है। तो देखो इसका डायरेक्ट सोल्यूशन क्या था हमारा, मतलब डायरेक्ट हमारी वैल्यू क्या आती थी इसको सॉल्व करने के बाद, one A cos three A divide में फोर, बराबर है। तो हमारी ए की वैल्यू क्या है इधर ट्वेंटी है, बराबर है। तो हमने कॉस थ्री इंटू ट्वेंटी किया और डिवाइड बाय फोर किया, थ्री इंटू ट्वेंटी किया और डिवाइड बाय फोर किया, तो यहाँ पे आएगा कॉस सिक्सटी और डिवाइड में फोर और इंटू वन अपॉन टू, बराबर है। तो कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या है वन अपॉन टू, तो यहाँ पे आएगा वन अपॉन सिक्सटीन, बराबर है ना। ये one upon four into one upon two, one upon eight बन जाएगा। कॉस सिक्सटी की वैल्यू वन अपॉन टू, तो यहाँ पे one upon eight into one upon two क्या आएगा वन अपॉन सिक्सटीन, बराबर है। मतलब यह हमारा रिजल्ट प्रूफ हो गया। तो देखो अगला, अगला एग्जाम्पल है हमारा, prove that sine ten into sine thirty into sine fifty into sine seventeen is equal to one upon sixteen. तो देखो इसको हम कैसे प्रूफ करेंगे, साइन थर्टी की वैल्यू वन अपॉन टू है, तो हमने साइन थर्टी की वैल्यू यहाँ पे पुट कर डाली। उसके बाद साइन टेन और साइन फिफ्टी को हम सिक्सटी माइनस टेन लिख सकते, फिफ्टी को हम सिक्सटी माइनस टेन लिख सकते और सेवेंटी को हम सिक्सटी प्लस टेन लिख सकते, सेवेंटी को हम सिक्सटी प्लस टेन लिख सकते, बराबर है। तो यहाँ पे हमने फिफ्टी को सिक्सटी माइनस टेन लिखा और सेवेंटी को सिक्सटी प्लस टेन लिखा। तो यहाँ पे आएगा sine ten into sine of sixty minus ten into sine of sixty plus ten. तो देखो हमारा साइन थीटा का क्या रिजल्ट था, sine A into sine of sixty minus A into sine of sixty plus A, बराबर है। यही रिजल्ट था हमारा साइन का सिक्सटी प्लस ए। तो इसका आंसर क्या था हमारा, हमने सॉल्व किया तो क्या वैल्यू मिली थी हमको, साइन थ्री ए डिवाइड में साइन थ्री ए डिवाइड में फोर ए, बराबर है, यही मिला था हमको। तो हमारा ए क्या है इधर टेन, टेन क्या है हमारी ए की वैल्यू है, तो थ्री इंटू टेन क्या आएगा sine thirty by four, sine thirty की वैल्यू क्या आएंगे वन अपॉन टू, तो one upon eight into one upon two क्या आएगा वन अपॉन सिक्सटीन। ये भी प्रूफ हो गया, ये भी समझ में आ गया आपको। तो अगला एग्जाम्पल है हमारा, हमारा prove that tan twenty into tan forty into tan eighty is equal to tan sixty. तो देखो ये हम कैसे करेंगे, टेन फोर्टी को हम सिक्सटी माइनस ट्वेंटी लिखेंगे और एटी को सिक्सटी प्लस ट्वेंटी लिखेंगे, और उसके बाद वही हमारा फॉर्मूला टेन थ्री ए। तो टेन थ्री ए का फॉर्मूला ए क्या है हमारा ट्वेंटी, तो थ्री इंटू ट्वेंटी सिक्सटी, तो हमारा ये प्रूफ हो गया। समझ में आ गया ये आपको। देखो अगले स्लाइड में हम और रिजल्ट डिस्कस करेंगे और उसके ऊपर और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे।
हाँ, अगला रिजल्ट है हमारा cos A into cos two A into cos two square A into cos two cube A up to cos two raise to n minus one into a, बराबर है। एन माइनस वन मतलब कौन सी टर्म रहती है, हम ये हम एन टर्म्स कंसिडर करते, उसके पहले की टर्म क्या रहती है एन माइनस वन, बराबर है। उससे पहले की टर्म क्या रहती है एन माइनस वन, तो हमने एन माइनस वन की टर्म तक लिया है। तो देखो n minus one into a is equal to क्या है हमारा sine two raise to n divide into a divide में two raise to n into sine A, क्या है sine two raise to n into a divide में two raise to n into sine A, बराबर है। ये हमको प्रूफ करने का है। तो देखो इसका प्रूफ देखेंगे हम, एल एच एस लेंगे, हमारी एल एच एस थे cos A into cos two A into cos two square A into cos two cube A up to cos two raise to n minus n minus one, बराबर है। तो देखो हम टू साइन ए से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आएगा one upon two sine A bracket के अंदर two sine A into cos A, उसके बाद साइन, उसके बाद आएगा यहाँ पे कॉस टू ए, मैंने साइन टू ए लिखा, यहाँ पे cos two A, cos two A into cos two square A, उसके बाद कॉस टू क्यूब ए और यहाँ पे up to cos two raise to n minus one a. तो देखो यहाँ पे two sine A into cos A क्या फॉर्मूला है, two sine A into cos A क्या है इज इक्वल टू क्या है साइन टू ए, बराबर है, is equal to sine two A. तो यहाँ पे आएगा साइन टू ए और ये जो cos two sine two A और कॉस टू ए हम एक ब्रैकेट में लिखेंगे, ब्रैकेट के बाहर कॉस टू स्क्वायर है into cos two cube A up to cos two raise to n minus one into a, बराबर है। तो यहाँ पे फिर एक बार हम क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे, तो यहाँ पे डिवाइड में आएगा टू स्क्वायर साइन ए और यहाँ पे आएंगे ब्रैकेट के अंदर आएगा two sine A sine two A into cos two A, उसके बाद कॉस टू स्क्वायर है cos two cube A up to cos two raise to n minus one into a, बराबर है। तो उस देखो two sine A into cos A क्या था साइन टू ए, तो यहाँ पे two sine two A into cos two A क्या रहेगा cos four A, sine four A क्या रहेगा साइन फोर ए, बराबर है। तो यहाँ पे हम साइन फोर ए पुट कर डालेंगे। तो देखो यहाँ पे sine two into two A लिखा मतलब साइन फोर ए, बराबर है। और यहाँ पे कॉस टू स्क्वायर है मतलब ये भी क्या है कॉस फोर ए, बराबर है। तो देखो यहाँ पे कॉस टू क्यूब है up to cos two raise to n minus one a, बराबर है। उसके बाद फिर एक बार हम टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे डिवाइड में आएगा टू क्यूब साइन ए, उसके बाद ब्रैकेट के अंदर आएगा two sine two square A, इसको हम फोर ए को टू स्क्वायर लिख सकते हैं, तो यहाँ पे two square A into cos two square A into cos two cube A up to cos two raise to n minus one into a, बराबर है। तो देखो हम, हमने क्या किया था सबसे पहले Sine A into cos A, two sine A into cos A क्या था, साइन टू ए था, बराबर है। मतलब ये हाफ एंगल था, ये डबल हो गया, बराबर है। उसके बाद हमने क्या किया, उसके बाद हमने two sine two A into cos two A, तो ये क्या था, इसका डबल एंगल, टू ए का डबल क्या हो जाएगा, फोर, तो यहाँ पे साइन फोर ए आएगा, बराबर है। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हमारा क्या है, two sine four A into cos four A, बराबर है। तो फोर का डबल करेंगे तो क्या आएगा, एट ए, तो यहाँ पे आएगा साइन एट ए, बराबर है। क्या आएगा, साइन एट ए। तो देखो यहाँ पे साइन एट, एट को हम टू क्यूब लिखते हैं, टू क्यूब लिखा तो टू क्यूब, टू का क्यूब क्या रहता है, एट ही रहता है। तो यहाँ पे हमने साइन टू क्यूब ए लिखा और यहाँ पे कॉस टू क्यूब ए और उसके बाद cos two raise to n minus one A, बराबर है। तो देखो आगे हम उसके बाद हम फिर एक बार टू से मल्टीप्लाई करेंगे और डिवाइड करेंगे, तो डिवाइड में आएगा two, two raise to four sine A, बराबर है। और ब्रैकेट के अंदर आएगा two sine two cube A into cos two cube A और ब्रैकेट के बाद cos two four A up to cos two raise to n minus one A. तो देखो यहाँ पे टू क्यूब मतलब एट, एट का डबल किया तो क्या आएगा, सिक्सटीन, क्या आएगा, साइन सिक्सटीन है, बराबर है। आप, आपको समझ में आ गया। यहाँ पे आएगा साइन सिक्सटीन है, तो सिक्सटीन को हम टू रेस टू फोर लिख सकते हैं, बराबर है। टू रेस टू फोर लिखा तो यहाँ पे आएगा sine two raise to four A और bracket cos four two raise to four A cos two raise to five A cos two raise to n minus one A, बराबर है। देखो अगर आप ऐसे इसको सॉल्व करते जाएंगे करते जाएंगे, आप इसको ऐसे सॉल्व करते रहिए, तो उसके बाद हमको क्या मिलेगा, डिवाइड में मिलेगा sine two raise to n minus one into sine A और ब्रैकेट के अंदर मिलेगा sine two raise to n minus one into A cos two raise to n minus one A. देखो यहाँ पे टू रेस टू फोर था, यहाँ पे भी क्या था, इधर की पावर भी क्या थी, टू रेस टू फोर, बराबर है। तो यहाँ पे हमने अगर two raise to n minus one लिया तो यहाँ पे भी क्या रहेगा, two raise to n minus one. तो देखो उसके बाद हम अगर टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे, अगर आप इतनी मतलब आप कित ऐसे कितने बार ऐसा टू से मल्टीप्लाई करते रहेंगे, आप इधर तक तो समझ गए ना। अगर डिवाइड में यहाँ पे पावर फोर है तो यहाँ पे भी पावर फोर थी, बराबर है, इधर तक आपने देखा। तो अगर यहाँ पे raise to power n minus one है तो इधर की पावर भी एन माइनस वन है, बराबर है। तो यहाँ पे हमको टर्म भी एन माइनस वन तक ही दी वाली है। और हम अब क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई भी करेंगे और डिवाइड भी करेंगे। तो यहाँ पे मैंने क्या बोला था, एन माइनस वन एन के पहले की टर्म है। तो देखो अगर two raise to n minus one into two raise to n अगर ऐसा मल्टीप्लाई हुआ तो देखो ये एक्सपोनेंट की क्या रहती है, मतलब जो पावर रहती है इनकी क्या होती है, एडिशन होती है। तो Minus one plus one cancel हो जाएंगे और यहाँ पे क्या आएगा टू रेस टू एन, बराबर है। तो one upon two raise to n into sine A आएगा, बराबर है। और ब्रैकेट के अंदर आएगा two sine two raise to n minus one into a और cos two raise to n minus n into n, two raise to n minus one into a, बराबर है। तो उसके बाद देखो, उसके बाद इसका डबल हो जाएगा तो यहाँ पे आएगा two into two raise to n minus one into a, बराबर है। तो यहाँ पे ये इसकी भी पावर वन है तो यहाँ पे plus one minus one cancel हो जाएगा और यहाँ पे आएगा sine two raise to n into a. तो यहाँ पे हमारे को क्या प्रूव करने का था, sine two raise to n into a और डिवाइड में two raise to n into sine a. ये हमारा प्रूफ हो गया, समझ में आ गया। ये देखो, ये प्रूव करना था और ये प्रूफ हो गया। तो देखो ये हमारा लास्ट रिजल्ट था। अब इसके ऊपर भी हम एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे। पहले हमने तीन रिजल्ट देखे, उसके ऊपर हमने एग्जाम्पल डिस्कस किए, अब इसके ऊपर भी एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे और आपको बहुत अच्छे से अब क्लियर हो जाएंगे। हमारा अगला एग्जाम्पल है if theta is equal to pi by two raise to n plus one, show that cos theta into cos two theta into cos two square theta. यहाँ पे कॉस टू स्क्वायर थीटा है, वो टू नहीं है, टू गलती से लिखा है मैंने, कॉस टू स्क्वायर थीटा है यहाँ पे। तो यहाँ पे इन अप टू कहाँ तक है, cos two raise to n minus one into theta is equal to क्या दिया वाला है, one upon two raise to n. तो देखो ये प्रूव करने का है हमको, थीटा दिया वाला है pi by two raise to n plus one. तो देखो जो हमने लास्ट रिजल्ट देखा था उससे रिलेटेड ये एग्जाम्पल ये है। तो देखो theta is equal to pi by two raise to n plus one हमको पुट करने का है। ये जो हमने रिजल्ट देखा था वो भी ऐसा ही था, क्या था, कॉस थीटा हमने ए लिया था, cos A into cos two A into cos two square A into cos two square A up to कहाँ तक था, cos two raise to n minus one into a, बराबर है। तो क्या थी इसकी वैल्यू, क्या आई थी, हमने प्रूफ किया था तो sine two raise to n theta, sine two raise to n theta और डिवाइड में two raise to n sine theta, बराबर है। तो इसी में हमको थीटा की वैल्यू पुट करने की है। तो हमारी थीटा की वैल्यू है pi by two raise to n plus one, तो हमने पुट की into two raise to n divide में sine two raise to n sine pi by two raise to n plus one, बराबर है। उसके बाद उसके बाद हमने क्या किया, अगर हमने two n plus one minus one लिखा और डिवाइड में two raise to n plus one लिखा, क्योंकि माइनस वन प्लस वन तो कैंसिल होने वाले, और ये पाई अगर बाहर लिखा तो भी चलेगा, क्योंकि हमने क्या किया यहाँ पे ऐसी टर्म क्रिएट मतलब लिखी, क्योंकि देखो ये माइनस वन और प्लस वन तो कैंसिल होने वाले, और टू एन से अगर अंदर मल्टीप्लाई किया तो हमको वैल्यू क्या मिलेंगी, two raise to n into pi और डिवाइड में two raise to n plus one. तो अगर इस ऐसे ऐसे फॉर्म में भी लिखा तो हमको क्या वैल्यू मिलने वाली, वही वैल्यू मिलने वाली। तो हमने क्या लिखा, two raise to n plus one minus one divide में two raise to n plus one whole whole bracket close और मल्टीप्लाई बाय पाई, बराबर है। तो देखो उसके बाद हमने pi minus pi by two raise to n plus one किया, देखो pi minus pi by two raise to n plus one किया। अगर आपने ये इधर ऐसा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया तो क्या मिलेंगे आपको, two raise to n pi plus pi और माइनस पाई कैंसिल हो जाएंगे, मतलब देखो आपको यही वैल्यू मिलेंगी, यही वैल्यू मिलेंगी। तो हमने इसको pi minus pi of two raise to n plus one लिखा, बराबर है। तो देखो ऐसा करने तो sine of pi minus theta क्या फॉर्मूला था, sine theta, sine of pi minus theta sine theta. तो यहाँ पे साइन ऑफ पाई डिवाइड में two raise to n plus one आएगा और डिवाइड में two raise to n sine of two pi by two raise to n plus one. तो यहाँ पे ये दोनों टर्म कैंसिल हो जाएंगे और बचेगा क्या, one upon two raise to n. समझ में आ गया एग्जाम्पल आपको, यहाँ पे यही एडजस्टमेंट आपको ध्यान में आनी चाहिए थी, समझ में आ गया। और ये भी कैसे किया ये आपको समझ समझ ले आप इसको कैसे आपने किया इसको। तो अगला एग्जाम्पल है हमारा, prove that cos two by fifteen into cos four by fifteen into cos eight by fifteen into cos fourteen by fifteen is equal to one upon sixteen. ये प्रूफ करने का है। तो हम इसका सोल्यूशन देखेंगे। Cos two by fifteen into cos four by fifteen into cos eight by fifteen into cos fourteen pi by fifteen को हम pi minus pi by fifteen लिख सकते हैं, बराबर है। पाई बाय फिफ्टीन, ये फिफ्टीन इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो fifteen pi minus pi fourteen pi by fifteen ही आएगा, बराबर है। तो पाई माइनस थीटा क्या रहता है, cos pi minus theta minus cos theta, तो यहाँ पे minus cos of pi by fifteen आ जाएगा। तो देखो यहाँ पे minus cos of pi by fifteen into cos two pi by fifteen into cos four pi by fifteen into cos eight pi by fifteen, बराबर है। तो देखो ये अगर हमने ए की value pi by fifteen put की तो यहाँ पे आएगा cos A cos two A cos four two square A cos two cube A, मतलब फोर को हम टू स्क्वायर लिख सकते हैं तो यहाँ पे कॉस टू स्क्वायर है, एट को हम टू क्यूब लिख सकते हैं तो यहाँ पे कॉस टू क्यूब है, बराबर है। अगर ए की वैल्यू हमने पाई बाय फिफ्टीन पुट की तो हमने ए की value pi by fifteen put की यहाँ पे। तो देखो यह हमारी वही टर्म बन गई जो हमने फॉर्मूला डिस्कस किया था, cos A into cos two A into cos two square A into cos two cube A, लेकिन यहाँ पे टू क्यूब तक ही है, मतलब हमारे एन टर्म्स कितने दिए वाले, चार दिए वाले। तो हमारा क्या फॉर्मूला था, sine two raise to n into A और डिवाइड में two raise to n into sine A. तो देखो हमारे एन टर्म्स कितने चार है, तो यहाँ पे एन की जगह पे हमको फोर पुट करने का, तो यहाँ पे आएगा माइनस ब्रैकेट के बाहर लिखेंगे और यहाँ पे आएगा sine two raise to four A divide में two raise to four into sine A, बराबर है। तो देखो यहाँ आएगा साइन सिक्सटीन है और डिवाइड में माइनस साइन भी है यहाँ पे और डिवाइड में two raise to four sine है, बराबर है। तो माइनस साइन हम फिफ्टीन ए प्लस ए और डिवाइड में सिक्सटीन साइन ए लिखेंगे, बराबर है। तो देखो यहाँ पे फिफ ए की वैल्यू फिफ्टीन के बाद जो हमारा ए फिफ्टीन ए, तो ए की वैल्यू हम fifteen pi by fifteen put कर डालेंगे, पाई बाय फिफ्टीन पुट कर डालेंगे तो फिफ्टीन फिफ्टीन कैंसिल हो जाएगा और बचेगा क्या, पाई प्लस ए बचेगा, बराबर है, पाई प्लस ए। तो minus sine of pi plus A divide में सिक्सटीन साइन ए, तो sine of pi plus theta क्या रहता है, माइनस साइन थीटा, तो यहाँ पे आएगा माइनस साइन ए डिवाइड में सिक्सटीन साइन ए, तो माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा और यहाँ पे sine A sine A cancel हो जाएंगे और आएगा वन अपॉन सिक्सटीन, मतलब आर एच एस। समझ में आ गया आपको। इधर सिर्फ फिफ्टीन के बाद मल्टीप्लाई वाला जो ए उस पर ही fifty pi by fifteen value put करने की, ऐसा किया ही तो हमको आसानी से इसका आंसर मिल जाएगा। समझ में आ गया आपको क्या किया हमने। तो देखो कुछ क्वेश्चन मतलब लॉजिकल होते हैं, आपको ऐसा करना ही पड़ता है, लॉजिक लगाना पड़ता है वहाँ पे। तो देखो आज हमने एक इम्पोर्टेंट रिजल्ट डिस्कस किए, उस पर रिलेटेड क्वेश्चन भी डिस्कस किए। आप मैं इसकी पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप उसे डाउनलोड कर लीजिएगा। और आज के लिए यही स्टॉप करेंगे और अगले लेक्चर में फिर मिलेंगे दोस्तों नए कंसेप्ट के साथ, नए क्वेश्चन के साथ। Thank you.